हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? StrongestHunter के एपिसोड 48 के साथ हाजिर हूँ। एपिसोड की शुरुआत में हमें वो आदमी दिखाया जाता है जो जियांग से कहता है कि हम लोग एक्चुअल में ये जो दवाई है उसे जियांग जियांग पिल बुलाते हैं। मिंग उस कैप्सूल को देखते हुए कहता है कि ये लोग क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये जो बग टाइप के जो क्रिएचर्स होते हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और अगर हम लोगों ने इनकी जो एबिलिटीज है अगर साथ में कंबाइन कर दिया तो तो ये बहुत ज्यादा खतरनाक बन सकता है। और हमारे स्कूल के अंदर हमें लेसन मिला था कि अगर ये जो एग्स है उन्हें अगर माइनस फोर्टी डिग्री पे अगर फ्रोज कर दे तो ये जो मॉन्स्टर्स हैं वो मर तो सकते हैं, पर जैसे ही उनका जो टेम्परेचर है वो वापस से नॉर्मल हो जाएगा वैसे ही वो अपने आप को रिकवर कर सकते हैं और फिर वो तुरंत ही उनका जो ऊपर शेल लगा हुआ है वो उसे तोड़ते हुए बाहर भी आ सकते हैं। वो आदमी कैप्सूल को रखते हुए मिंग से कहता है कि ये सबसे ज्यादा अमेजिंग चीज है जो हमारी कंपनी ने क्रिएट की है। और उसके बाद वो आदमी मिंग को दूसरी तरफ लेके जा रहा होता है और मिंग अपने मन में सोचते हुए कहता है कि इन लोगों ने इस इस दवाई की जो प्राइस है उसे बढ़ाने के लिए उसे कैप्सूल में ट्रांसफर कर दिया और अगर ये लोग ने कैप्सूल के अंदर ट्रांसफर कर दिया तो तो यह और भी ज़्यादा खतरनाक बन सकता है, क्योंकि जैसे ही कोई ह्यूमन इसे कंज्यूम करेगा और इसकी जो मेडिसिन है वो उसके स्टमक में जाएगी, वैसे वो धीरे धीरे उस मेडिसिन को एक ऐसा टेम्परेचर दे देगी जिससे वो अपने आप ही रिकवर करेगा और वो ह्यूमन के बाहर आ जाएगा। और फिर भले वहाँ पे सिर्फ एक ही मॉन्स्टर क्यों ना हो पर वो हजार गुना स्ट्रांग होगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत से अमाउंट में अलग अलग मॉन्स्टर्स का डीएनए मिक्स हो चुका है। और मैं तो यहाँ पे ये सोच रहा हूँ कि ये लोग कौन सी research करके बैठे हैं, इन लोगों को ये तक नहीं पता कि ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है ऐसी दवाई से। और मुझे उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है जिन लोगों ने अभी तक इन दवाई को परचेस भी कर लिया होगा और क्या पता उन लोगों ने कंज्यूम भी कर लिया हो। मैं तो उन सभी के लिए सिर्फ एक ही टर्म यूज करना चाहता हूँ, वो सभी बहुत ज़्यादा क्रेजी है जो ऐसी मेडिसिन के ऊपर भरोसा भी करते हैं। और उसके बाद वो आदमी मिंग को एक रूम में लेके जाता है और वो मिंग से कहता है कि मैं तुम्हें अभी ऐसी चीज दिखाने वाला हूँ जिससे तुम बहुत ज्यादा शौक हो जाओगे, पर मैं तो भी तुम्हें प्रोडक्ट दिखाना ही चाहता हूँ क्योंकि तुम्हें हमारे प्रोडक्ट के ऊपर इतना ज़्यादा भरोसा नहीं है, पर जैसे तुम इस प्रोडक्ट को देखोगे वैसे तुम्हें बहुत ज़्यादा भरोसा हो जाएगा हमारी कंपनी पे। और मैं तुम्हें एक फैक्ट बताता हूँ इस प्रोडक्ट के लिए, ये जो प्रोडक्ट है उसको मिलने के लिए बहुत ज़्यादा रिच पीपल आते हैं और वो लोग पैसा पानी की तरह बहा देते हैं सिर्फ उसे मिलने के लिए, क्योंकि उन सभी लोगों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है ऐसी चीज़ को देखने में जो हमारी अर्थ से बाहर की हो। और फिर वो आदमी दूसरे आदमी से कहता है कि इस चीज़ को ओपन कर लो, और फिर वो लोग तुरंत ही उस पर्दे को हटा देते हैं। और फिर जैसे ही वो पर्दा हटता है वहाँ पे हमें एक मॉन्स्टर दिखाया जाता है जो बहुत ज्यादा बड़ा होता है। मिंग उसे देख के बहुत ज्यादा शौक में होता है और वो कहता है कि ये तो यंग क्लैमिटी एम्पायर बीस्ट है। मिंग इसे देख के बहुत ज्यादा डर चुका होता है और बहुत ज्यादा शौक में होता है। वो आदमी हंसते हुए कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें पहले से ही बहुत सी चीजों के बारे में पता है, तुम बिल्कुल सही हो, ये एक यंग क्लैमिटी एम्पायर बीस्ट है और मैं तुम्हें बता दूं ये अभी जिंदा भी है। मिंग उस आदमी से कहता है कि क्या तुम मुझे एक बात बता सकते हो कि तुम्हें ऑफिशियल से इस चीज के बारे में परमिशन भी कैसे मिलती है। वो आदमी जरा स्माइल करते हुए कहता है कि ये हम लोग अकेले नहीं है जो इस बीस्ट के ऊपर research कर रहे हैं। और मैं तुम्हें एक और बात बताता हूँ, हम लोग जो भी इस चीज़ के ऊपर research करते हैं, वो लोग research करने के बाद हम लोग एस्ट्रोनॉमी ग्रुप के अंदर ये सारी research का डेटा भेज देते हैं। मिंग उस आदमी से कहता है कि पर ये जो ऑफिशियल्स होते हैं वो लोग तो बैन नहीं करते ऐसी ऐसी पर्सनल research करने के लिए। वो आदमी कहता है कि हमारे पास बहुत से रास्ते हैं जिससे हम लोग हमारी research को कंटिन्यू करते हैं। और फिर वो आदमी तुरंत ही इविल सी स्माइल देते हुए कहता है कि तुम तो यहाँ पे सिर्फ हमारे प्रोडक्ट के ऊपर भरोसा करने के लिए आए थे, तो तुम्हें अब तो पता चल गया कि हमारे प्रोडक्ट्स कितने ज्यादा रिलायबल हैं, तो अभी तुमने अपना मन बना लिया हमारे प्रोडक्ट्स खरीदने में। मैं उस आदमी से कहा था कि मैंने कभी नहीं सोचा था तुम लोग कुछ ऐसी पिल बना सकते हो जो बहुत ज्यादा ऑसम हो, तो चलो फिर मैं तुम्हारी ये जो प्रोडक्ट है उसे खरीदने में इंटरेस्टेड हूँ। वो आदमी उससे कहता कि तुम्हें ये पिल चाहिए तो मैं तुम्हें इसे थर्टी परसेंट डिस्काउंट में अवेलेबल करा सकता हूँ। मिंग उससे कहता है कि क्या मैं इसका पेमेंट कार्ड से कर सकता हूँ? वो आदमी उसे मना करते हुए कहता है कि हम लोग कार्ड को एक्सेप्ट नहीं करते, हम लोग सिर्फ कैश ही एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि तुम्हें पता ही है लोगों को हमारी इन्फॉर्मेशन पता चल सकती है कार्ड के थ्रू। मिंग उस आदमी से कहता है कि तो फिर से अब प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि तुमने अभी अभी मुझे कहा था कि तुम्हें सब कुछ पता है, तो मैं तुम्हें ये पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं प्रोडक्ट्स को लेके जाता हूँ तो क्या ऑफिशियल्स मेरे ऊपर इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते? वो आदमी से हिचकिचाते हुए कहता है कि मैं तुम्हें इस चीज़ के बारे में बता देता हूँ, पर रुको मैं नहीं बता सकता। पर वो तुरंत ही मिंग के पास आते हुए कहता है कि मैं चलो तुम्हें बता ही देता हूँ, क्योंकि तुम्हें सिस्टर हू ने भेजा है यहाँ पे। वो आदमी मिंग के कान के पास आते हुए कहता है कि मैंने तुमसे अभी भी पहले कहा था ना कि हमारे पास पहले से एक बैकअप है, तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि हमारे बैकअप में कौन काम करता है। एक्चुअल में हमारे लिए ये जो साउथ सिटी का जो एडवांस एवोल्यूशन स्कूल है ना, उसके अंदर जो research डेवलपमेंट जो एरिया है वो हमारे लिए काम करता है। और मुझे लगता है कि तुम्हारे लिए इतना ही जानना काफी है, क्योंकि तुम्हें अब भरोसा हो सकता है, क्योंकि वहाँ के जो इंस्ट्रक्टर्स हैं, क्योंकि वो सब बहुत ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड हैं। मैं अपने मन में सोचते हुए कहता कि ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट की बात है कि हमारे स्कूल के लोग इस ब्लैक मार्केट के साथ मिले हुए हैं। मैं उस आदमी से कहता कि तो अब मैं श्योर हूँ तुम्हारे प्रोडक्ट्स खरीदने में, पर मैं फिलहाल तुम्हें कैश नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मैं कैश नहीं लाया था, मुझे लगा मैं कार्ड से पे कर पाऊंगा, तो क्या मैं वापस जाके कैश लेके आ सकता हूँ? वो आदमी उससे हाँ कहता है और वो कहता है कि तो चलो मैं तुम्हें वापस से थर्ड फ्लोर पे लेके जाता हूँ। और उसके बाद वो लोग लिफ्ट में चले जाते हैं और वो बंदा लिफ्ट पे नंबर टाइप कर चुका होता है, पर वो थोड़ी देर के बाद भी वो थर्ड फ्लोर पे नहीं पहुंचते। मिंग अपने मन में सोचते हुए कहता है कि यहाँ पे कुछ अजीब सा नहीं हो रहा, हम लोग कब से उस लिफ्ट में खड़े हैं पर तो भी हम लोग थर्ड फ्लोर पे नहीं पहुंचे। पर एक मिनट रुको, पर ये जो डायलर है उसके अंदर थोड़ा अजीब सा लग रहा है मुझे, क्योंकि ये जो नाइन्थ और टेंथ फ्लोर के बीच में गैप है, शायद से वहाँ पे एक फ्लोर होगा जो सीक्रेट फ्लोर है, जो फ्लोर कोई भी कस्टमर विजिट नहीं कर सकता। पर मुझे उस रूम को भी इन्वेस्टिगेट करना है, पर ये लोग मुझे वहाँ पे लेके नहीं जाएगी। और उसके थोड़ी देर के बाद वो लोग थर्ड फ्लोर पे पहुंच जाते हैं। वो लोग जैसे ही उस लिफ्ट के बाहर जाते हैं, वहां से एक लड़की पास हो रही होती है और फिर जैसे ही वो लड़की वहां से चली जाती है, वो आदमी मिंग से कहता है कि क्या तुमने अभी वो लड़की को देखा जो अभी अभी यहाँ से गई थी? मिंग उससे कहता है कि तुमने मुझसे अभी क्या कहा? वो आदमी मिंग से कहता है कि क्या तुमने अभी वो लड़की को देखा जो अभी अभी यहाँ से गई थी? मिंग उससे कहता है कि हाँ मैंने उसे देखा तो सही, पर तुम मुझे बताओ कि उसमें क्या प्रॉब्लम है? वो आदमी जरा इविल सा फेस बनाते हुए कहता है कि क्या तुम उस लड़की को नहीं जानते हो जिस लड़की ने तुम्हें यहाँ पे भेजा है? उसका नाम सिस्टर हु है। मिंग ये सुन के बहुत से हैरान होता है और वो कहता है कि मैं तो यहाँ पे पकड़ा गया। वो आदमी मिंग से कहता है कि तो अब तुम यहाँ पे अपना प्लान नहीं बनाओगे हमें कोई अलग सा एक्सप्लेनेशन देने के लिए? तभी वहाँ पे जो गार्ड्स खड़े थे वो अपने अंदर से थोड़ी थोड़ी एनर्जी को रिलीज करता है। वो आदमी मिंग से कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि हम लोग जो स्पाइस होते हैं उन लोगों से बहुत ज्यादा नफरत करते हैं और तो और हम लोग उन्हें जिंदा भी नहीं छोड़ते बाद में। और फिर इतना बोलते ही वहाँ पे जो गार्ड्स होता है वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है और मिंग अपने जो कोट के अंदर क्रिस्टल था उसे पकड़ लेता है और फिर वो जो गार्ड्स होते हैं वो धीरे धीरे मिंग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे आ रहे होते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे फिर मिलूंगा इस सीरीज के अगले एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बाय।